जिहार में सिक्षा के छेत्र में सबसे जाड़ा वर बजट ये प्रधार प्रावधान किया है कनिक्षाल विदू तापूर्ती पहुंचाने में एक बड़ी सफलता पाई है जो सस्थागत प्रशव है उसकी संख्या 10.5 परसद से बढ़ कर 14.9 लाक हो गई ये एक लेन तथा मध्यवर्ती लेन वारे लगवक 75% राजिश्पतों को दो लेन में हम सबों ने उतकरमित करने का काम किया नवश्कार आप देख रहे हैं लाइव सिटीज मैं हूँ आपके साथ शिवम आज बिहार विधानसवा बजट सट का पहला दिन था और आपको बता दे कि बिहार के उपमुख मंत्री सा वित मंती तारकिशोर प्रशाद ने आज बिहार आर्थिक सर्विक्षन रिपोर्ट पेस किया है आप साथ तोर पे तस्वीर में देख सकते हैं उनके साथ तमाम जितने भी विध्य विवाग के अधिकारी थे वो भी मौजूद थे इसको लेकर क्या कुछ कह रहे हैं विहार के उपमुख मंत्री तारकिशोर प्रशाद पहले आप वो सुनें हमारा वी चालू विगत वित्य वर्स है 2021 का उसमें विहार के विकास के जो कहीं आयाम हैं हम कहां तक पहुँचे हैं और हमारी सरकार का जो लक्ष है उससे मुकाम तक हम कैसे पहुँचेंगे इसका एक आखलन हम सब करते हैं और वास्तव में यह परत्वेदन एक विकास का ऐसा वाहक है जहां सारी चेजें बहुत अस्पस प्रूप से दिखती हैं और आज आप फ़ोग के समक्ष में आर्थी सर्वेक्षन 2020 के इसको रखा है जिसका उलोकन आप सब कर रहे होंगे यह सर्वेक्षन खास इसलिए है कि इसके पतेट के अध्याई में जो एक ऐसे वेस्ट विक के महामारी COVID-19 को पुरा बिहार और भारत के साथ साथ पुरा विश्वनेग होगा है और इसके कारण जो एक बड़ा पूरे वेस्विक उसका जो एक बड़ा प्रभाव हुआ है उसमें सरकार के द्वारा जो पहल की गई है यही यह सभी अध्याव में आपको देखने का आउसर मिलेगा फुल तेरा अध्याय हैं और सबसे जो इसमें अच्छी बात है आर्थिक सर्वेक्षन में कि यह राजिके बजट के रूप रेखा को भी तैक करती है और इस रूप रेखा के पहले इस बजट के द्वारा सामाजिक आर्थिक छेत्रों में जो कुछ घट रहे हैं जो परिनाम आ हैं उसकी विश्टार से रूप रेखा सामीत रहती है मैं सिर्फ संचित में कुछ बातें आपके सामने रखना चाहता हूँ कि विहार की अर्थ व्यवस्थाग की जो विर्धी दर 2019-20 में 10-10.05 परस्थी जो भारतिय अर्थ व्यवस्थाग की विर्धी दर से ज़्यादा है हम सबों ने बिहार में सिक्षा के छेतर में सबसे जाड़ा बजट ये प्रावधान किया है और उसके कारण जो प्रारंबिक सिक्षा प्रनाली है उसमें बच्चों के नामांकन में लगातार बुर्धी होती चली गई और प्राथ्विक अस्तर पर कुल नामांकन अगर हम विद्यवर्स 2018 की चर्चा करें तो 148.35 लाग और उच प्राथ्विक अस्तर पर कुल नामांकन 79.34 लाग था और इसके कारण एक जो बड़ा प्रभाव हुआ जो ड्रॉप आउट का जो रेट है उसमें लगातार गिरावट आया यह एक बड़ी बात थी क्योंकि बच्चे आने वाले दुनों में हमारे बिहार के विकास के बाहत वो होने वाले हैं और ये सारे बच्चे हमारे बहुत ही आने वाली पिढ़ी के रूप में बिहार की जिम्मेदारी उसके कंधे पड़ जानी है अगर सैक्षनिक छेत्र में वो अगर अपने लक्ष को प्राप नहीं करेंगे तो फिर कई चीजे छूट जाएगी क्योंकि सिक्षा के विना किसी वी राजी के विकास की कल्पना भी हम बहुत नहीं कर सकते हैं और उसी प्रकार से स्वास्त को हम सबों ने प्रात्मिक्ता में रखा है और उसका एक बेहतर पढ़नाम आया कि 2014-15 से 2019 पीच के बीच में जो सस्थागत प्रशव प्रशव है उसकी संख्या 10.05 परसद से बढ़कर 14.094 लाग हो गई यह एक बड़ी छलाग है एक अगर हमारी माताएं स्वस्थ बच्चों को जन्म देगी माताएं प्रशव के पहले और प्रशव के बाद स्वस्थ होगी तो भी हार स्वस्थ होगा क्योंकि कि तभी वो बेटर ढंग से अपने परिवार अपने समाज और राजी की सेवा कर सकते हैं और इसके साथ साथ कोरोना समंधी जो कई कदम हम सब उठाए हैं समुचित चिक्षा स्विधाओं से जुग 546 आईश्वलेशन केंद्रों के अस्थापना और 334 कोवीड आखरांद देखरे केंद्र 200 समर्पित कोवीड आखरांद स्वास देखरे केंद्र जब आधारवुत संद्रचना की चर्चा करेंगे तो आप देखेंगे हम सब ने सरक संचार की को हमेशा प्रात्मिक्ता दिया है और आज बिहर में 58 राष्टे उच्पत हैं जिसकी कुल लंबाई सितंबर 2020 तक का जो आखरा है वो 5475 किलो मिटर थी जो 2005 से लगवग 1940 किलो मिटर अधिक है और उसके साथ ही राजिक के जितने उच्पत हैं उसका चौरी करन भी हम सबों ने किया है हमारी सरकार ने किया था लिगत सरकार ने बर्तवान सरकार ने भी और एक लेन तथा मध्यवर्ती लेन वारे लगवग 75% राजिश्पतों को दो लेन में हम सबों ने उतकरमित करने का काम किया और उसी प्रकार से आप देखे होंगे कि 2005 तक जो हमारी पकित पावनी गंगा है जो जीवन दाइनी है और पिहार के विकास में मा गंगे के कितने बड़ी घूमिता है आप तो बतानी का आप सकता नहीं है और उसमें मात्र चार पूल थे कितनी कठनायां होती थी आवा गवन में यह भी बतलानी का आप सकता नहीं है लेकिन उसके बाद 12 अत्रिक फूल का निर्मान हुआ और कोशी नदी पर भी निट्वर्ट का हमने काफी हमारी सरकार ने काफी विस्तार किया उसके एक अच्छे परिनाम आये हैं कि आज यातायात काफी सुगम हुआ है और उसी प्रकार से बिदुत को सरकार ने काफी गंविर्टा से लिया बिदुत आपुर्टी को और उसका एक अच्छा परिनाम आया है कि जहां परतिवेक्ति 2012-2013 में 145 किलो वाट पर आवर का आकरा था उसे पर वह बढ़कर 2019-2020 में 332 किलो वाट पर आवर हो गया है और सरकार ने साथ निस्टे के तहत हर घर विजिली योजना के तहत 49,000 गाओं के सभी एक 106 लाग ग्रामी टोलो में विद्धूत कनेक्शन विद्धूत आपूर्ती पहुंचाने में एक बड़ी सफलता पाई है जो कि किसी भी राजी के विकास में विद्धूति करन का एक बड़ा महत होता है और इस परपेक्ष में यह एक बड़ी बात हमारी सरकार लेकी है और उसी प्रकार से और भी कई इसे प्रछेतर हैं जहां हमारी सरकार ने अलग-अज़ सेक्टर में काम किया है और मैं अपने प्रधान सचेप जैसे कहूंगा कि विस्तार से जो बातों को हमने सुरूप किया है उसको विस्तार देए तो आपने सुरा साफ तौर पे बिहार के उपुमुख मंत्री साफ वित मंत्री तारगीशोर परशाद का कहना है कि आज मैंने आर्थिक सर्विक्षन रिपोर्ट 2021 पेश किया है और साफत और पे उन्होंने संदर में बताया है कि बिहार का किस तरह से विकास हो इसको लेकर हम लोग हर तरीके से कार कर रहे हैं और आने वाले दिनों में बिहार को हर एक उचाईयों पर लेकर जाएंगे बराला बने रहे हमारे साथ अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल से जल सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद